Vakshi के द्वारा बताए गए कोई भी विचार Vakshi के संस्थापक की व्यक्तिगत सोच है। इन विचारों को किसी भी सरकारी एवं गैर सरकारी संस्थान द्वारा प्रमाणित नहीं किया गया है। कृपया विचारों को अमल में लाने से पहले अपने नज़दीकी चिकित्सक से परामर्श अवश्य लें। भारत वंदे मातरम।
भारतीय संस्कृति में हर घर के अंदर शंख रखना क्यों बताया गया ज़रूरी है और इससे हमारे शरीर के लिए और हमारे परिवार के अंदर या हमारे घर के अंदर क्या-क्या चेंजेस आते हैं उसको इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। सबसे बेहतरीन बात ये होती है कि शंख को हर रोज़ बजाने से हमारी लंग की कैपेसिटी बढ़ती है, हमारे पास में अस्थमा, ब्रोंकाइटिस या श्वास तंत्र से जुड़े हुए जो रोग हैं वो हमें नहीं आते। जिस घर के अंदर शंख रोज़ बजाया जाता है इसकी ध्वनि इतनी पवित्र होती है, इतनी पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करती है, साइंस तक, विज्ञान तक ये कहता है कि आसपास में जो नेगेटिव बैक्टीरिया हैं, जो नेगेटिव पैथोजेंस हैं, उनको ये किल करने में मदद करता है। इसीलिए पूरे परिवार के लिए ये एक नेचुरल इम्यूनिटी जो है वो क्रिएट करने में कामयाब होता है। शंख को मंदिर के अंदर हर रोज़ रखना चाहिए और कभी भी खाली नहीं रखना चाहिए। इसमें या तो जल या अक्षत यानी चावल जो है वो रख के इसको मंदिर में रखना चाहिए। अगर आप इसमें जल भर के रखते हैं तो हर रोज़ सुबह उठने के बाद में पूजा करने के उपरांत इस जल को जो है वो आप पी सकते हैं। इसके अंदर नेचुरल रूप से शंख के अंदर कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम वो सारे सॉल्ट्स हैं जिसकी हमारे शरीर को ज़रूरत है। जब इसका जल आप बच्चों को पिलाएंगे, छोटे बच्चों को पिलाएंगे तो जीवन भर उनका तुतलाना जो है वो नहीं हो पाएगा। वॉइस के अंदर वाकपटुता बढ़ेगी, वॉइस के अंदर क्लैरिटी जो है वो उनके अंदर बढ़ेगी और ऊपर से शरीर के अंदर नेचुरल रूप से कैल्शियम आयरन जाएगा जो कभी भी पथरी का कारण नहीं बनेगा, क्योंकि नेचुरल कैल्शियम है उसका आपस में सेडिमेंटेशन होने के चांसेस बहुत कम है। जब हम मंदिर में इसको शंख को रखते हैं और जल या चावल भर के रखते हैं, उस घर के अंदर वैभव रहता है, उस घर के अंदर प्रॉस्पेरिटी रहती है, दरिद्रता कभी नहीं आती। शंख समुद्र मंथन के दौरान समुद्र से निकले थे, इसीलिए माता लक्ष्मी के भाई बताए जाते हैं और घर में हमेशा इनका वास रहना चाहिए। घर में हमेशा एक ही शंख रखना चाहिए। कहा जाता है दो शंख रखने की आवश्यकता नहीं होती, तो सिंगल शंख रखना चाहिए। अगर शंख आकार के अंदर इतना छोटा हो तो जो आपका पानी पीने का पात्र है पूरा दिन, आप उसमें भी इसको डाल सकते हैं, जिससे नेचुरल रूप से इसके अंदर जो मिनरल्स हैं वो हमारे पानी में रिलीज होते हैं और थोड़ा-थोड़ा करके वो शरीर में जाते रहते हैं। तो आजकल आपको कई बार दिक्कत रहती है कि आरओ का पानी जो हमारे घर के अंदर आ रहा है उसमें तो मिनरल्स नहीं है। नेचुरल रूप से अगर उसको मिनरल्स को पूरा करना चाहते हैं तो आप उसके अंदर शंख को भी डाल सकते हैं। अब अगर शंख का उपयोग होता है भगवान के अभिषेक के लिए, तो आपने देखा होगा जैसे रामायण है, पुराने हमारे जितने भी हमने बहुत बार, उम, टीवी पर भी देखा, तो अगर हम भगवान का या शिवलिंग का अभिषेक करना चाहते हैं तो शंख के माध्यम से अभिषेक करना सबसे अच्छा माना जाता है। जो मेरे हाथ में इसे वामवर्ती शंख बोलते हैं, जो बाईं तरफ खुल रहा है, इसी प्रकार से दाहिने तरफ जो चलता है उसे दक्षिणावर्ती शंख बोलते हैं। दक्षिणावर्ती शंख जो है वो बजाया नहीं जाता लेकिन अभिषेक के उपयोग में आता है। वामवर्ती से आप अभिषेक भी कर सकते हैं और इसको ब्लो भी कर सकते हैं, इसे बजा भी सकते हैं। तो हमें उम्मीद है कि ये शंख जिसे हमारे पूर्वजों ने कहा हमारे हर घर के अंदर होना चाहिए, भारत की ये सभी सर्वश्रेष्ठ शंख जो है आप Vakshi से मंगवाकर अपने घर के अंदर इनको शोभायमान कर सकते हैं। मंदिर की शोभा भी बढ़ाएगा और आपके बच्चों को भी ये उत्तम संस्कार देकर भारत को विश्वगुरु बनाने में मदद करेगा, ऐसी हमारी आशा है। इसी के साथ भारत वंदे मातरम।